तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे Reliance Infra के बारे में। Zero point thirty four percent की तेज़ी है, वन सिक्सटी थ्री रुपीज़ के ऊपर स्टॉक जो है वो ट्रेड कर रहा है। पिछले पाँच दिनों में तकरीबन पाँच परसेंट की गिरावट है। पिछले एक मंथ में अठारह परसेंट के नेगेटिव रिटर्न, छः मंथ में दस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न है। स्टॉक ने हाई बनाया था दो सौ अट्ठानवे रुपये का ऊपर, और जो उनकी कंट्रोवर्सी चली हुई थी उसकी वजह से स्टॉक में फॉल आया था, उसे भी हम time time to time cover किया और एक अच्छा खासा फॉल आया। लेकिन एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊँ कि स्टॉक के जब भी क्वार्टर के रिजल्ट आते हैं तो स्टॉक में जंप दिखाई देता है। पिछले मैक्सिमम चार्ट की बात करा जाए तो वो भी ग्रीन में है, तो ये चीज़ें हमें श्योर करती हैं कि यहाँ पर हल्की फुल्की इन्वेस्टमेंट डेफिनेटली की जा सकती है। अब दो तीन यहाँ पर क्वेश्चंस हैं कि क्या यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करें या ना करें। तो देखिए यहाँ पर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात की जाए तो वो एट पॉइंट नाइन फाइव है, जो कि बड़ा है। रिटर्न ऑन इक्विटी पहले बहुत ज़्यादा नेगेटिव था बट अब न्यूट्रल हो गया है। प्रमोटर होल्डिंग सिक्सटीन परसेंट है, बहुत ज़्यादा कम है, बट डी I और एफ आई ने भर भर के पैसा लगाया हुआ है। स्टॉक में वॉल्यूम भी अच्छा खासा बढ़ रहा है। और अगर हम यहाँ पर क्वार्टर की बात करें तो आप देख सकते हैं कि क्वार्टर सेल्स तकरीबन तकरीबन बढ़ती हुई नज़र आ रही है। बट अगर यहाँ पर हम लास्ट क्वार्टर की बात करें तो वो four thousand six hundred fifty seven crore थी। उससे पहले कंपनी की जो सेल्स थी वो तकरीबन seven thousand one hundred seventy one थी। बट अगर हम इसे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपेयर करेंगे तो वो बढ़ी है, क्योंकि पिछले साल सेल्स थी four thousand one hundred eleven crore, तकरीबन पाँच सौ करोड़ की सेल्स कंपनी ने ज़्यादा की है। नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो कंपनी लॉस में आ चुकी है। लास्ट क्वार्टर में कंपनी का जो लॉस था वो तकरीबन तकरीबन तीन सौ एक करोड़ का था और यही लॉस पिछले साल एक सौ सत्ताईस करोड़ था और पिछले क्वार्टर में एक सौ अट्ठासी करोड़। तो उस हिसाब से कंपनी का लॉस जो है वो बढ़ा है काफ़ी ज़्यादा। अब नेट प्रॉफिट की बात कर लेते हैं। कंपनी का जो नेट लॉस चल रहा है वो तकरीबन तकरीबन पिछले साल three thousand five hundred thirty four crore था और इससे पहले ये लॉस था two thousand five hundred sixty four crore. तो कंपनी का लॉस भी यहाँ पर बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। इन्वेस्टर्स की बात की जाए तो पहले प्रमोटर होल्डिंग काफ़ी ज़्यादा कम थी, तकरीबन four point fifty six percent, but धीरे धीरे प्रमोटर होल्डिंग इंक्रीज़ हुई है और यहाँ पर एफ आईज और डी आईज के साथ साथ गवर्नमेंट की भी zero point zero two percent की होल्डिंग है। और जिस हिसाब से स्टॉक में वॉल्यूम बढ़ रहा है तो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें अच्छी स्टॉक से लगी हुई हैं। और जो कंट्रोवर्सी की वजह से स्टॉक में जो फॉल आया था वो भी काफ़ी हद तक रिकवर होता हुआ नज़र आ सकता है। तो अगर आप चाहते हैं कि इनके क्वार्टर के रिजल्ट सबसे पहले आपको देखने के लिए मिलें तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आपसे मिस ना हो।